सर नमस्कार।
सर नमस्कार।
सर क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम Mohan Singh है।
Mohan Singh जी, कहाँ से आए हो आप?
सर मैं डिस्ट्रिक्ट सिरमौर हिमाचल प्रदेश से आया हूँ, गांव लोजा मानल, तहसील रोनाट से आया हूँ जी।
सर क्या काम करते हैं आप?
सर मैं मेरी अभी रंग पेंट का काम करता हूँ, साथ में पढ़ाई भी कर रहा हूँ।
सर sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे आप?
सर sant rampal महाराज से जुड़ने से पहले मैं देवी देवताओं की, हिंदू धर्म के तहत जो देवी देवताओं की भक्ति होती है वही भक्ति करता था, वही भक्ति साधना करता था सर मैं।
तो सर उस भक्ति को करने से आपको क्या लाभ मिले?
सर उन भक्ति साधना करने से मुझे कोई खास विशेष लाभ नहीं हुआ सर, मैं बस परेशान ही रहा, बहुत ज़्यादा परेशान रहा मैं सर, क्योंकि मेरी जो वाइफ है वो बहुत ज़्यादा बीमार रहती थी सर। उनको बाईस हज़ार वोल्टेज से करंट लगा था सर, तो करंट खुद ही पास हो गया था सर। तो पास हो सर उनकी एक साल कम से कम पीजीआई में इलाज चली सर। फिर हम वापसी आए, उनको साइकेट्री प्रॉब्लम रहने लगी सर। उसके बाद मैं मैंने सोलन में बहुत ज़्यादा इलाज कराया उनकी, कोई हॉस्पिटल नहीं छूटा होगा सर जहाँ मैंने इलाज नहीं करवाई उनकी। उसके बाद सर मैं शिमला चला गया, जब कोई आराम नहीं हो रहा था सर, मैं शिमला चला गया। शिमला में मैंने उनकी इलाज कराई सर कम से कम एक साल तक। तो डॉक्टरों ने बोला कि भाई इनको मानसिक प्रॉब्लम है, इन, ऐसा करो आप एक साल तक इनकी दवाइयाँ चलती रहेगी। तो डॉक्टर साहब ने सर मेरे लिए एक महीने की पहले दवाई दी। उन्होंने कहा कि अगर ये ठीक हो गए फिर भी आपने दोबारा आना, ये दवाई ले लो, और अगर इनको कोई इन दवाई खा के कोई असर ना हो फिर भी आपने आना। तो सर मैं बहुत ज़्यादा परेशान लग गया। अब मैं सोचने लग गया कि अब इन दवाइयों का क्या करूँ। तो मेरे से सर उस समय एक भक्त मिलते थे।
सर आखिर sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के पीछे क्या कारण रहा?
सर विशेष कारण ये रहा है सर कि एक भक्त है सर जो मुझे सर मोटिव करते रहते थे, वो सर sant rampal ji के शिष्य थे सर। तो वो कहते थे कि आप ये देवी देवताओं की भक्ति को छोड़ दो और आप ऐसा करो अपने ज़िंदगी में एक गुरु बनाओ और गुरु से नामदान लो और भक्ति करो, जो कि पूर्ण गुरु इस अभी प्रेजेंट में तत्वदर्शी sant rampal ji maharaj है, वो तत्व ज्ञान को देते हैं। आप उस ज्ञान से परिचित हो जाओ, पहले अच्छी तरह से नामदान लो, आपकी सारी शारीरिक पीड़ा है और जो जो भी है मानसिक घटना है जो भी है आपकी सब ठीक हो जाएगी।
सर जो भी श्रद्धालु sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेता है उनको कोई ना कोई लाभ जरूर होते हैं। सर क्या आपको भी sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद कोई लाभ मिले?
सर sant rampal महाराज जी से जुड़ने के बाद मुझे सर बहुत ज़्यादा लाभ हुए सर, लेकिन मैं सर मेन मेन लाभ गिना होगा सर आपको, क्योंकि सबसे बड़ा लाभ तो सर मुझे आध्यात्मिक लाभ हुआ, क्योंकि देवी देवता की भक्ति करने से मैं बहुत परेशान हो गया था सर। देखो सर कि मेरे मेरी वाइफ के शरीर में एक रेणुका माता की हवा आती थी सर, तो हम वो रेणुका माता के नियम नहीं कर पा रहे थे। हमने बोला कि रेणुका माता आप इनके शरीर से चले जाओ, हम नियम नहीं कर पा रहे। तो माता का जवाब आया कि मैं नहीं जा सकती, मैं तो इसके रक्षा के लिए हूँ, इसके शरीर में मैं नहीं जा सकती। तो सर मैं परेशान इस बात से हुआ कि ऐसी कैसी रक्षा हो गई कि ऊपर से उनको ढाई हज़ार वोल्टेज से करंट लग गया और उसके बाद वो उनको मानसिक पीड़ा होने लगी और बीमार इतने रहते थे सर कि मतलब कि हम सात दिन के अंदर अंदर हॉस्पिटल जाना पड़ता था सर हमारे को। हर सात दिन के अंदर कभी ना कभी हॉस्पिटल, कभी एक बारी दो बारी हमें जाना ही पड़ता सर। बहुत ज़्यादा परेशानी हो गई थी सर, फाइनेंशियल प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होने लग गई थी सर, मतलब कोई भी कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था सर। तो मैं सर बहुत परेशान हो गया कि अब क्या करूँ, क्योंकि सर देवी देवता की भी कोई मुझे खास लाभ नहीं मिल रहा था सर।
Sant Rampal ji महाराज जी ने आपको क्या लाभ दिए?
सर sant rampal ji maharaj से जुड़ने के बाद मुझे सर एक तो आध्यात्मिक लाभ ये हुआ कि मुझे ये सारी पीड़ाएँ जो भी मेरे वाइफ बीमार रहते थे ये सर ठीक हो गए। इनको उसके बाद कुछ भी सर इनकी जो भी मानसिक पीड़ा थी वो भी ठीक हो गई है। और सर जो हॉस्पिटल कभी पेट दर्द अब्डोमेन पेन होती थी इनको सर, कभी कुछ होता था सर, कभी कहीं दर्द होती थी कभी कहीं होती थी सर, वो भी सब सारा ठीक हो गया सर, सब कुछ ठीक हो गया सर। उसके बाद सर एक आध्यात्मिक लाभ मुझे ये हुआ कि सर मैं जब कॉलेज लाइन में था तो सर मुझे एक नशे की हैबिट हो गई थी सर। मुझे सर स्मोकिंग की हैबिट हो गई थी, मैं सर बीड़ी सिगरेट पीने लग गया था सर। तो हुआ क्या सर कि हैबिट अब ये सर छोड़ने की मतलब कि मैं नहीं रह सकता सर ना, मुझे पीनी पड़ती थी दिन में कम से कम सर मैं एक मंडल पी लेता था सर बीड़ी। तो उसके बाद जैसे सर मैंने sant rampal ji maharaj से नाम लिया सर, मैंने sant rampal ji maharaj से नाम लिया चौदह नवंबर 2018 को सर। तो सर मैंने नाम लिया तो सर उसके बाद जो sant rampal ji से मैंने नाम दीक्षा ली, उसमें जो मंत्र है, उसके जो मंत्र है सर, उसके मंत्र में sant rampal ji maharaj जी के मंत्र में इतनी शक्ति है सर, उनकी शक्ति से उनकी भक्ति करने से सर और तीनों टाइम की आरतियाँ करने से सर इतनी शक्ति है सर कि मेरे ये लतें अपने आप ऑटोमेटिकली सर दूर हो गई सर। मुझे अब बहुत ज़्यादा
नाम लेते ही आपका नशा छूट गया।
नाम लेते उसके बाद सर मैंने आज तक कभी नशा नहीं किया
sant rampal ji महाराज जी ने कोई दवाई दी या कोई जड़ी बूटी दी आपको?
सर। बस मैंने सतभक्ति की सर, जो उन्होंने सतभक्ति का मार्ग बताया सर।
सर ये बात आपको अटपटी नहीं लगी कि sant rampal ji महाराज जी जेल में हैं और आप उनको गुरु बनाने जा रहे हैं?
नहीं सर, मुझे कोई अटपटी, क्योंकि सर उनके ज्ञान को देख करके मुझे पता लग चुका था सर, क्योंकि मुझे ऐसा ज्ञान सर पहली बार ज्ञान मिला सर मुझे, क्योंकि वो ज्ञान ऐसा ज्ञान है सर कि जो वेद पुराण सारे सर कुरान शरीफ गीता से मिलकर जो बना हुआ है सर, जो इनसे अलग कुछ एक शब्द भी नहीं है सर।
सर sant rampal ji महाराज जी के अलावा लाखों गुरु हैं हिंदुस्तान में, तो सर क्या आपको नहीं लगता कि sant rampal ji महाराज जी से ज़्यादा कोई और गुरु आपको लाभ दे सकता था?
नहीं सर, मुझे नहीं लगता सर, क्योंकि सर अब पूर्ण गुरु सर तत्वदर्शी sant rampal ji है, क्योंकि सर गीता में कहा गया है कि पूर्ण गुरु की पहचान कैसे करनी, पूर्ण गुरु सर वही गीता में कहा गया कि जो वृक्ष रूपी पीपल के बारे में संपूर्ण ज्ञान को बताए वही पूर्ण गुरु है, उससे आप नाम दान लेकर के अपनी मोक्ष प्राप्ति करें, जो कि हम तत्वदर्शी sant rampal ji maharaj एक पीपल रूपी वृक्ष के बारे में संपूर्ण ज्ञान को बताते हैं।
सर आपकी पत्नी पिछले 10-12 साल से भूत प्रेत से परेशान थी, sant rampal ji महाराज जी से जुड़ने के बाद आज उनका स्वास्थ्य कैसा है?
उनका स्वास्थ्य सर एकदम ठीक है अब, उनको सर कुछ नहीं हुआ उसके बाद उनका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक है सर।
सर, आप उन लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे जो लोग आज भी भूत प्रेत की बाधाओं से परेशान हैं?
सर, मैं भक्त समाज को तो संदेश तो क्या, मैं उनसे विनती अपनी प्रार्थना ही कर सकता हूँ कि आइए और तत्वदर्शी sant rampal ji maharaj से जुड़िए। उनकी सर कुछ पुस्तक सेवाएं हैं जो ज्ञान गंगा है, गीता तेरा ज्ञान अमृत है, जीने की राह है, कबीर परमेश्वर है की बुक है। सर ये ऐसी बुकों में सर एक ऐसे बहुत बड़ा ज्ञान छुपा हुआ सर जिससे हम अपरिचित थे सर। इन बुकों को पढ़िए और पढ़ करके पूरा ज्ञान को समझ करके तत्वदर्शी sant rampal ji से नाम दीक्षा लीजिए और अपना कल्याण कराइए।
सर, आप शिमला हिमाचल से बिलोंग करते हैं। सर, आप अपनी स्थानीय भाषा में यहाँ के लोगों को क्या कहना चाहेंगे?
सर, मैं यही कहना चाहता हूँ अपने पहाड़ी भाइयों से कि तत्वदर्शी sant rampal ji का सत्संग सुने और उनकी पुस्तकें पढ़े और पुस्तकों पढ़ करके ज्ञान प्राप्त कीजिए और अपने ज़िंदगी में, लाइफ में गुरु बनाइए, क्योंकि गीता में कहा गया है कि गुरु बिना ज्ञान नहीं है। मतलब कि अगर मोक्ष प्राप्ति करनी है तो गुरु बनाना बहुत ही ज़रूरी है कि sant rampal ji maharaj को गुरु ही बनाइए, क्योंकि वह पूर्ण गुरु है। वो तत्वदर्शी sant rampal ji maharaj है जो हमारी गीता में और वेदों में बताया गया है कि जो तत्व ज्ञान को बताए वही पूर्ण गुरु है। उनसे नाम दीक्षा लिए और अपना मोक्ष प्राप्त करें।
जी धन्यवाद।
धन्यवाद जी।